अब कर दोस्तों आपका वैलकम करते हैं अपने यूट्यूब चैनल दरीशी बटन इस्टोर में जैसे के दोस्तों आज हम आपको दिखाएंगे कि है विसकस के प्लांट को यानि कि बड़ा हैल को प्याओधर को कैसे रिपोट करें नर्सरी से लाए हुए इस पाओधर को दोस आसा ड्राइव हो रहा था हलका पत्ती इसलिए हमने एक दो दिन से ऐसे ही रहने दिया और आप भी ऐसा ही करें अगर आपको प्याओधर को दिक्कत आती है वरना कोई बात नहीं है आप इसे लाकर करके फॉरण ट्रांस्प्लांट कर सकते हैं दोस्तों हम आपको बताएंग अरसरी से लागर के किसी पॉर्ट में लगाने हैं तो उसको लगाने के बाद पानी अच्छे से देने के बाद उसे जो है छाई में छायादार जगा पर रखें एक दो दिन के लिए वरना आपका पिड़ डेड़ हो सकता मर सकता है तो दोस्तों अभी हम आपको दखाएंगे किस तरीके से हम रिपोर्ट करेंगे इसमाना मिट्टी के लिए है और किस तरीके से हम इसे रिपोर्ट करेंगे वह आप देखिया और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें बगल वाले अभी अभी कोई प्रैस कर दे और दोस्तों वीडियो पर अब फास पोर आसपोट आज सारी चीजह यानिकी कोई भी भी होती है लाइट वेट स्वाल होती है यह जैसा कि आप यह देख पा रहे होंगे ठीक है दोस्तों हमसे मिलाते हैं और यह हम इसी के साइज का छोटा एक पॉट लेंगे ज्यादा बड़ा नहीं लेंगे क्योंकि हम अगर एकी बार में इससे बड़े पॉट में शिफ्ट कर देंगे तो दोस्तों इसके साब से यह जड़ा अपनी ज्यादा फैला लेगा उपर ग्रोथ कम करेगा और इसके का अब इसे चोड़े पॉट में लगवग आठी का परट है तो इसे जह लगाने के बाद हम जो है फिर बाद में जब इस पॉद्री ग्रोथ होगी तब हम इसे दूसरे पॉट में शिफ्ट कर लेंगे तो यह दोस्तों देख सकते हैं आप हमने यए दो गॉलिया था यह यहां में राद देंगे इसमें बस देख सक्ते हैं त्बस आइसे दोस्तों आप इससे निकाल लेंगे हमने इसे पर्ड को भड़ लिया आदा फिल कर लिया है आदे से कुछ कम तो अब हमें से निकालेंगे दोस्तों आप ये इस तरीके से निकाल लिया है और इसकी रूट्स देख तकते जारा डबलप नहीं हुई थी इसमें ये रेड़ सोयल में लगका आता है ये लाल मिट्टी होती ही क्योंकि ये कॉलकत्ता से लगका आते ह सब्सक्राइब कर दोस्तों हम इसे ज्यादा तोड़ेंगे नहीं से इस तरीके से ही हमने निकाल लिया देख सकते हैं और ज्यादा देर वहां ना रखते हुए हम इसे इसी तरीके से आता है तो आप यह देख सकते हैं में इसे पॉट को फिल कर लिया है अच्छे से पानी दे जाएंगे और और दोस्तों हम एक दू दिन तक के लिए हम से च्छायादार जगहा पर कहीं रख देंगे जहां पर इसे डाइट सनलाइट से पत्ते जुलाइज दाएंगे पूल हमारे जो बनाए गवान अधिकली भी यह भी खराब हो सकती है तो दोस्तों अभी हमारा कंप्लीट हो चुपा अगल वाले वैल के अईकन को फ्रेस कर दें ठीक है मलते है अगली वीडियो में अच्छी वीडियो तब तक के लिए खुदा आपश्च